एक पर फिर से मैं लेकर आगया हूँ modern history mcq का बहुत ही important video जिसमें हम कभर करेंगे total 25 important question and these all question are very important for your examination like UPSC, state PCS, SSC, MTS, serious railway and all competitive exam और यह modern history mcq का मेरा 8th video है और अगर देखा जाए तो गांधियन एरा का यह हमारा 4th video होगा तो इसमें बहुत सारे question important question मैं cover करूँगा और किसी भी competitive exam में सबसे ज़्यादा question जो है वो गांधियन एरा से ही आता है तो प्लीज इस video को काफी seriously नेना और skip मत करना और पूरा session देखना तो ठीक है friends शुरू करते हैं लेकिन शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जाहिए फटा-फटा हमारे चैनल को subscribe किजिए और साथ में bell icon भी प्रेस कर लीजे so that हमारी upcoming video का notification आपको मिलता रहे लेकिन शुरू करने से पहले जैसा कि हर एक video के सुरुआत में मैं एक motivational code देता हूं तो एक motivational code आपके लिए तो सुनिएगा जिद्गी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलारी बहतरीन होता है ठीक है कब इनको फासी दिए गए थी, आप्शन सार 23rd March 1931, 23rd March 1932, 23rd March 1933, and 23rd March 1934, तो भगत सिंग, राजगुरु और शुक्देव को जो फासी दिये गया था, वो लाहॉर के सेंटरल जेल में दिया गया था, और ये कब दिया गया था, ये दिया गया था, ठीक है, तो हमारा correct answer हो जाएगा 23rd March 1931, ठीक है, इसमें क्या था, कि लाला राजपत लाएक का जो लाठी सिंग, जिसको मार के बाद में उनकी मुर्ति हो गए थी, उसी का बदला लेने के लिए भगत सिंग, शुक्देव और राजगुरु ने, चलिए, नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं, यह प्रकास नारायन अन बाल ग youtubers त्यक है, तो लोग नायग जो थे, वो जैप्रकास नारायन को बोलाया था, option C is the right answer, ठीक है, option C is the right answer, इनको संचेप में जेपी भी बोलाया था, और 1970 में इंडरा गांधी को बात से हटानी के लिए इने ने संपूर्ण, क्रामती नामा के एक आंदोलन चलाया था ठीक है और इनको 98 में मर्नो प्रांथ इनको भारत रत्व से समानित भी किया था ये एक्चुली इनका जर्म जो हो था इंगाराक्टूर नायस्तो दूमें भी कहली चले एक इसीडेंट लए गांदी जी डिखेंगा छायो गांदोलन को किये उसरियह कि उप्सें एक काकोडी ऍपीजोड चाणी डिखेंग ऑनलाये प्या किफिजि़्र वहां === तो इसका correct answer होगा चौरी चौरा एपिसोड चौरी चौरा एपिसोड की वज़ा से गांधी जी को असयो गांदुरन को अपस लेना पड़ा असयो गांदुरन को स्थागित कर दिया था ठीक है चलिए next question देखते हैं फटा फटा पूना पैक्ट पूना पैक्ट जो था है उसका main purpose गया था options at Hindu Muslim unity to represent to lower caste at privilege to princes and to review the DRC तो इसका main aim जो था हो था to represent lower caste option B is the right answer ठीक है पैक्ट जो था वो भीमरों अंबेतकुर महात्मा गांदी के बीच पूने की यरवदा जेल में हुआ था 24 सेप्टेंबर 1932 के हुआ में हुआ था और इस समझोते में दलित वर के लिए प्रिथक निर्वाचक मंडल को त्याल दिया गया लेकिन दलित वर के लिए आरक्षित सीटों की संख्या प्रांतिय विधान मंडल में 70 से बढ़ाकर 140 और केंद्रिय विधाइका में कुछ सीटों की 18% कर दे गई थी ठीक है चलिए नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं अचलिए नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं जो जलिया वाला बाग कांट हुआ था वो कख के हुआ था 1st June 1918, 13th April 1919, 14th April 1921 तो यह जो हुआ था 13th April 1919 को हुआ था 3 April 1919 को हुआ था और किसली हुआ था? क्योंकि जब रॉलिट एक्ट 1929 में पास हुआ था न उसके दोरान क्या था? डाक्टर सत्पाल और साफदून किचलू को गिरफतारी कर लिए थी उसी के विरोध में यह जनसभाय थी और जिस जनसभाय पर जनरल डायर ने गोलिया चलाए थी और लगभग सर्कारी रिफूट कर लगभग 389 लोग मारे गए लेकिन एक्ट्वल में जो मारे गया थे वो हजार से उपर ले थे कॉंग्रेस समिती लोग इनको हजार लोगों से उपर बोले थे कि मारे गया थे चली, next question दिखते हैं The second roundtable conference at London was held in the backdrop of जो second roundtable conference जाद जो लंडन में हुआ था वो किसका प्रिष्ट भूमी था? Options Immersan Gandhi Pact, Halley Gandhi Pact, Gandhi Irwin Pact and Gandhi Simon Pact तो यह जो था यह प्रिष्ट भूमी जो बनी थी इसकी Gandhi Irwin Pact से बनी थी Option C is the right answer Gandhi Irwin Pact कब हुआ था? पांच मार्स 1931 को हुआ था और second roundtable conference जो हुआ था वो September, December से लेके 1931 में हुआ था चली, next question देखते हैं The first and last Indian to hold office as governor general of independent India was Independent India का first and last Indian governor general कौन था? Option साथ, Jamnalal Bajaj, Si Raj Gupali, Rajendra Prashad, M.A.Sari तो character option is Si Raj Gupali, Yupal Chari, Si Raj Gupali ये सारी साहब जो थे वो first and last Indian थे जो governor general थे independent India का ये कब से कब थे 21.1940 से 26 January 1950 तक ये governor general रहे थे independent India के चली, next question देखते हैं The chairman of joint parliamentary committee of 1935 bill that led to the framing of the government of Indian act of 1935 was ये chairman कौन थे joint parliamentary committee के जो 1935 में जो bill पास हुआ था? Government of India Act of 1935 का, ठेके? Options Lord Lynn Link को, James McDonnell, Winston Churchill and Selman Attlee तो वो थे president से Lord Lynn Link थो Option A is the right answer चली, next question देखते हैं The Prime Minister of England at the time of quit India movement Quit India movement के time, Prime Minister काउन थे England के? जब भारत छोरो अंगरे जो भारत छोरो का आदोलन चालू हुआ था उस time Prime Minister काउन थे England के? Options Charles Chamberlain, Churchill, Selman Attlee and MacDonnell तो उस time थे, हमारे Churchill साहब थे, England के प्रदान मंतरी Option B is the right answer चलीए, next question देखते हैं Which Congress President negotiate with both Crips, Mission and Lord Weeple? इन में से कौन से Congress President ने? Crips, Mission and Lord Weeple दोनों से negotiate किया था Options, Abul Kalam Ajad, Jauharlal Nehru, J.B. Krippalani and C. Raj Gopal चारी तो यह हमारे Abul Kalam Ajad साहब थे जो कि हमारे आजाद होने के बाद, First Sikha Mantri भी बने थे चलीए, next question देखते हैं How many seats were given to depressed classes under Communal Award and Puna Act? कितने seats दियेगे depressed classes को Communal Award और Puna Pact करता है? Options 74 & 79, 71 & 147, 78 & 80, 78 & 69 तो जो सिर्थ यह कहे थे, 71 & 147 respectively Option B is the right answer चली, next question देखते हैं At which places in Bihar was the session of Indian National Congress of 1922 head जो 1922 का Congress का जो session था बिहार में कौन से जिलिमन हुआ था? Options हरीपूरा, पत्ना, गया, इंड्रामगर तो यह हुआ था गया में Option C is the right answer और इसी session में स्वराज पार्टी का formation हुआ था ठीक है उस time President को थे इंडियन National Congress के? वो थे चितरंजन दा साहब थे चलिए, next question देखते हैं Who played an important role in signing of Gandhi Irving Pat? Options Modilal Nahiru, Mother Mohan Malviye, Tej Bahadur Sapru, Chintamani कौन किनों ने important role play किया था, Gandhi Irving Pat? तो वो थे आमारे Tej Bahadur Sapru साहब Option C is the right answer चलिए, next question देखते हैं At which places of Bihar, Gandhi Ji started Satyagraha movement for the first time in India Satyagraha movement जो हुआ था First time India जो अगर देखा जाए तो इंडिया में पहला Satyagraha movement कहां से शुरू हुआ था? Bihar में ही शुरू हुआ था, पर कहां से हुआ था? Options Spatna, Gaya, Madhubani, Champaran Option D is the right option Champaran अगर इंडिया में बुला जाए First Satyagraha movement तो वह चंपारन है लेकिन गांदी जी ने पहला Satyagraha movement कहां किया था? वह South Africa में किया था और इसी चंपारन Satyagraha के वज़ा से जो आजादी का जो movement में एक पर्वक नेता के रूप में उगरे गांदी जी वह इन ही Satyagraha के वज़ा से उगरे थे पहले तो इस Satyagraha में जाने से उन्होंने मतलब चंपारन जाने से बहुत आनाकानी कर रहे थे लेकिन उनका जो स्रेद यह जो दिया जाएगा वह राजकुमार सुक्ल सहाद को दिया जाएगा जो उस टेंड बिहार के किसान मेता थे और उन्होंने काफी फोर्स करके गांदी जी को चंपारन बुलाया था जिसकी वज़ा से वह एक हीरो बनके उभर आये तो इन्होंने अपनी आत्मकता में लिखा भी यह है कि Satyagraha में उनके लाइफ में यह कितना इंपॉर्टेंस था ठीक है Satyagraha में चलिए नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं वेन वास रॉलेट आक्ट पास्ट रॉलेट आक्ट कब पास्ट हुआ ऑप्शन 19, 19, 19, 20, 19, 21, 19, 22 तो यह रॉलेट आक्ट को पास हुआ वो 19, March, 1999 पास्ट हुआ बिना किसी के कारण बताओ किसी भी मतलब में इसको मतलब कुछ भी आपने किया न तो आपको ग्रिफतार कर लिया जाएगा अगर आपनी बिर्टे सरकार के खिलाफ कुछ भी किया तो आपको तुरंत ग्रिफतार कर लिया जाएगा ठीक है तो इसे के विद्रों में उन्होंने जन सभाई के थे जहां फिर जलियावाला बाग हत्याकान को था चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गांदी जी लांच दर नौन कोपरेशन भूमेंटीन गांदी जी ने असहियू आंदूलन कब शुरू किया था तो गांदी जी ने असहियू गांदूलन कब शुरू किया एक अगस 2020 को किया था तो ऑप्शन ए इस राइट एंसर ठीक है यह रहुल अटैक जलियावाला बाग हत्याकान और यह खिलाफत आंदूलन के उत्तर में गांदी जी ने असहियू गांदूलन स्टार्ट किया था चलिए नेक्स्ट खुचन देखते ही कुट इंडिया मुव्मेंट बिगें और कब शुरू हुआ अप्शन 9 अगस 1942 10 अगस 1942 15 अगस 1942 तो यह जो कुट इंडिया मुव्मेंट चो था यह 9 अगस 1942 को शुरू हुआ था इसी में गांदी जी ने नारा दिया था करो या मरो ठीक है इन 1942 में वर्धा में ही जो कॉंग्रेस ने अंग्रेजो भारत चुरू पस्ताव पारित कर दिया था चलिए वर्धा में किया था चलिए नेक्स कोशन देखते हुआ यह जो इंडियन ऑपनियन था यह उन्हें इस सो चार में सुरू किया था जिसके फॉर्स्ट संपादक फॉर्स्ट युटर यू मसुख लाँ नजर साहब थे, चलिए, एक कोस्टन दिखते हैं, ये कोस्टन अभी 68th BPSC में कोस्टन पूचा है, ठीक है, उप्सन सुनिएगा, बतक मिया, हामिद अंसारी, रविंदर पाठक, एन राम चंदर सुग्र, तो ये गांधी जी को किसने जान बचाई थी, तो ये थे हमारे बतक मिया साहब, बतक मिया साहब, तो अपसन A is the right अपसन, ये क्या था, जब गांधी जी चंपारण में सत्यागरह करने आये थे, तो उस तेम अंग्रिजों थे, वो इनको जान से मारने की कोसिस्क किया था, तो ये बतक मिया के थे, ये बतक मिया अंग्रिजों को दूद पहुँचाते थे, तो ठीक है, अंग्रिजों ने इनसे बोला, कि आप गांधी जी के दूद में जहर मिला दो, ठीक है, हम आपको बहुत पैसा देंगे, तो बतक मिया सहब ने जहर तो मिला दिया था, लेकिन जब पीने वाले थे गांधी जी उस दूद को, तब बतक मिया सहब ने काफी आत्मिक लानी, उन्होंने बता दिया कि इस दूद में जहर है, ठीक है तो इस तरह से उन्होंने बदक मिया ने ग्यांदी जी की जयान बचाई थी चलिए नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं The Swadhesi Movement The Swadhesi and Boycott were adopted as the method of struggle for the first time during the options Swadhesi and Boycott जो adopt हुआ था किसके टाइम में ये हुआ था Options Visit of Simon Commission to India, Partition of Bengal, Home Rule Movement and Non-Cooperation Movement ये question भी 68th BPSC जो अभी 12th 5 के एक्जाम हुआ था ये को पूछ चुका है तो ठीक है तो इसका correct answer होगा Partition of Bengal Option B is the right answer ये Partition of Bengal जो 1905 में हुआ था उसी में के लिए ये Swadhesi and Boycott Movement चला था कड़ी 105 से लेके 1908 था ठीक है उसी में इसी movement से लाल, पाल, पाल सहाब नेकला है मतलब पंजाब से लाल, महराश्य बाल गंगाधर तिलक and West Bengal से हमारे पाल सहाब तो अगर दिखा है तो लाल फोर लाला लाजपत रहा है बाल फोर बाल गंगाधर तिलक ठीक है ये तीनों नेता हो रहे थे चली, next question लेगते है In which of the following did सर्दार बल्ला भाई पतेल प्ले लीडिंग दोगी? इन में से कौन से movement में बल्ला भाई पतेल नेकी important role play किया था options बिजॉलिया movement, डांटी मार्च, बारदोली सत्यागरा and textile mill, वर्करेश ट्राइक आमादाबाद तो यह था option C is the right answer बारदोली सत्यागरा में उन्होंने important role play किया था जून 1928 में गुजरात में एक प्रमुख किशान अंदोलन था जिसमें से उन्होंने काफी important role play किया था यह अंदोलन था कि इसमें विर्धी जो लगान का दर जो था करीब 25% तक बढ़ा दिया जया था बाद में जब बल्ला भाई पतेल ने इसमें leading role play किया तो इसके बाद यह जो लगान जो था वो 22% से करीब 6% तक कंग किया गया ठीक है और इसी मूवमेंट में बल्ला भाई पतेल को सरदार की उपाधी दी गई महिलाओं ने सरदार की उपाधी दी थी चलिए next question देखते है जो 6 अप्रेल 1930 की जो तारीक है वो इंडिन हिस्टरी में किस ले जाना आता है options डांडी मार्च भई महात्मा गांधी first round devil conference गांधी इर्विन पैक चलिया वागापाग तो ये जो डेट जो है ये डांडी मार्च भई महात्मा गांधी के द्वारा जाना आता है ठीक है नमक कानून को तो रहा था महात्मा गांधी ने और ये सुरुवात हुआ था 12 मार्च 1930 में और खतम हुआ था 6 अप्रेल 1930 में ठीक है ये यात्रा टोटल 24 डे चला था गांधी जीने नमक कानून तोरने के लिए सावर मत्य आसरम से दांडी के यात्रा की थी ठीक है और ये कड़ी 390 किलोमटर की यात्र थी जिसको गांधी जीने 24 दिन में कंप्रीट किया था दांडी जाकर वहां समुंद्र किनाडे कड़ी में सारे सायोगयों के साथ मिलकर उन्होंने नमक हाथ से नमक उठाया और नमक को बनाया ठीक है ये दमनकाडी कानून को अंग्रेजों की नमक कानून को उन्होंने तोरा था चलिए next question देखते हैं और आज का last question देखते हैं इ आपसं संपारंगन सत्यागर आहमदाबाद स्ट्रगल खेडा इस्ट्रगल और नन्होंति तो यह जो है यह आहमदाबाद स्ट्रगल जो है यह इंडस्ट्रियर वर्कर से लेटेड है ठीक है उन्होंदाबाद मिल मजदुरों की हर्ताल का नित्रत पर गांदि जो थैंटीची न हो किया था वहां पर क्या था कि उन्होंने आहमदाबाद में क्या था प्ले की काप़ी बीमारी फैल गई थी जिसके करण मिलमालिक कर्मचारीं को बोनस के रूप में कुछ पैसे दे रह इसी के विद्रोब में यह स्ट्रगल चल रहा था तो फ्रेंड्स आज हमने देखे टोटल 25 इंपॉर्टेंट कोस्टन और यह ग्यांधिया नहीं जा कि बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट कोस्टन है ठीक है यह आपके किसी भी एक्जाम के लिए किसी भी कम्पूर्टिटिव एक्जाम में यहां से कोस्टन आ सकते हैं तो फ्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो आज का वीडियो से सन अच्छा लगा हो तो प्लीज एक लाइक बटन जरूर प्रिस कर दिए क्योंकि एक लाइक बटन से हमें काफी सारी मोटिवेशन मिलती है ऐसे वीडियो बनाने के ल